नमस्कार, मैं अनिल सकरवाल और कक्षा 12 में अपने नेक्स्ट चैप्टर शुरू कर दिया था। PHOTO ELECTRIC EFFECT चल रहे हैं, प्रकाश विद्युत प्रभाव और द्रव्य तरंगे, जिसमें हमने कुछ बेसिक बातें पढ़ी थी, जिसमें से एक दो बातें महत्वपूर्ण हैं, उनको अगर आपने नहीं देखा है तो देख लेना एक बार पिछली क्लास में। जिसमें एक तो कार्यफलन की परिभाषा है। देखो छोटे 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 क्वेश्चन आएंगे इस चैप्टर से, इसलिए छोटी छोटी बातें जो है वो सारी डिटेल से बहुत महत्वपूर्ण है। किस तरह का भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसलिए हमें टॉपिक पूरा ब्रीफली हमें पूरा डिटेल से पता होना चाहिए। इसके अंदर दो बातें हमने की थी, मुख्य बातें, कार्यफलन किसे कहते हैं और देहलीय आवृत्ति किसे कहते हैं। प्रकाश विद्युत प्रभाव के बारे में हमने बात कर ली थी, परिभाषा, इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन के प्रकार पढ़े थे, उसमें एक प्रकार था प्रकाश उत्सर्जन, यानी उसके अंदर अगर प्रकाश आपतित किया जाए किसी धातु पर तो धातु में उपस्थित इलेक्ट्रॉन प्रकाश ऊर्जा को ग्रहण कर लेते हैं और ऊर्जा पाकर बैरियर को, पृष्ठीय अवरोध को तोड़ देते हैं, पार कर देते हैं और बाहर निकल जाते हैं। यह प्रक्रिया प्रकाश उत्सर्जन कहलाती है और इस प्रभाव को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहते हैं। यानी लाइट के कारण करंट का उत्पन्न होना वही क्या है, वही प्रकाश विद्युत प्रभाव है। सिंपल सोलर प्लांट जो होते हैं वो सारे इसी पर डिपेंड करते हैं, इसी का एग्जाम्पल है वो सारे। उनमें लाइट गिरती है, इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन एनर्जी गेन करते हैं और लो एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में जाते हैं, कंडक्शन बैंड में जाते हैं, चालन बैंड में जाते हैं, जहां वो मुक्त रूप से गति कर सकते हैं। और वो अलग कंडीशन है। अर्धचालकों की हम बात करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ेंगे, लेकिन उसी से संबंधित बातें हैं ये भी। अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है प्रकाश विद्युत प्रभाव की प्रायोगिक व्याख्या, experimental setup of photo electric effect. ये बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि ये टॉपिक है चैप्टर में और इसके अलावा कुछ है ही नहीं। तो इसमें से एक क्वेश्चन इसमें से जरूर आएगा ही आएगा, 100% आएगा इसमें से एक क्वेश्चन आपसे। ये बाई चांस इसका डायग्राम भी पूछा जा सकता है। बाकी इस टॉपिक को समझ के ही हम आगे की बातें करेंगे जो इसके निष्कर्ष आएंगे, और वो निष्कर्ष में ग्राफिकल स्ट्रक्चर्स हम कुछ पढ़ेंगे जिनके अंदर बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है बच्चों को, वो सबसे महत्वपूर्ण बात रहेगी, उस पर हम पहुंचेंगे। पहले हम इसके प्रायोगिक व्याख्या करते हैं, फिर हम बात करेंगे क्या क्या बातें हैं इसके अंदर उसके बारे में। तो इसके अंदर क्या है, एक नली रहती है क्वार्ट्ज की और इस पर एक खिड़की लगी रहती है। खिड़की इसलिए रहती है ये कि पर बाहर से जो प्रकाश है वो इसके अंदर आ सके। यहाँ एक कैथोड प्लेट लगी रहती है जहाँ से इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होंगे। ये आपतित प्रकाश है।
अभी समझ लेंगे तो अगर ये डायग्राम ही पूछ लिया जाए तो भी हम इजी वे में बना सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है, हर चीज को थोड़ा सा समझ के किया जाए तो। ये कैथोड प्लेट है, सी से लिखेंगे, इधर इसके एनोड प्लेट लगी रहती है जिसको ए से लिखते हैं। यहाँ से जब ये वर्किंग और कंस्ट्रक्शन दोनों एक साथ ही चल रही है, इसकी बात भी कर रहे हैं वर्किंग भी साथ साथ। जब प्रकाश गिरता है, प्रकाश स्रोत से आता हुआ यहाँ इस खिड़की में से प्रवेश करता है और इस कैथोड पे गिरता है, इस धात्विक प्लेट पर गिरता है, तो इसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉन एनर्जी ग्रहण करते हैं। क्लियर? ग्रहण करके फिर यहाँ से क्या होते हैं, उत्सर्जित होते हैं। उत्सर्जित होते हैं तो फिर किधर आगे की ओर बढ़ते हैं और कहाँ पहुंचते हैं, एनोड पर पहुंचते हैं। एनोड पर पहुंचते हैं तो ये सर्किट कंप्लीट हो जाता है। आगे सर्किट हम बढ़ा रहे हैं अभी, तो इसमें से धारा प्रवाहित होने लग जाती है। ये जो धारा है वो प्रकाश विद्युत धारा कहलाती है और इन इलेक्ट्रॉनों को प्रकाश विद्युत इलेक्ट्रॉन कहते हैं और इनके लिए एक वर्ड यूज करते हैं फोटो इलेक्ट्रॉन। और ये इसको ही हिंदी में भी इसी को ही लिखते हैं, अगर हिंदी में लिखा होगा किताबों में तो भी वो फोटो इलेक्ट्रॉन ही लिखा होगा। क्लियर? अब इसको डायग्राम को आगे बढ़ाते हैं। देखें यहाँ ये जो डॉटेड जो मैं बना रहा हूँ ये क्या शो कर रहे हैं, दिक् परिवर्तक कहते हैं इसको, कि अगर वायर के कनेक्शन चेंज करने हो तो बीच में जैसे स्विच लगे रहते हैं ना, सीधा कहते हैं कुंडे लगाते हैं, तो क्या करते हैं एक वायर को इधर से हटा के दूसरी वायर में उधर लगा देते हैं, वो वाला सिस्टम है ये। तो यहाँ से ये इसके ऊपर से जा रही है वायर, तो जब हमें इस वायर का कनेक्शन इससे करना होगा तो इसको हटा के यहाँ लगा देंगे, हो जाएगा ना, और इसको हटा के इधर लगा देंगे। तो ये क्या है, कनेक्शन चेंज करने के लिए। हम आगे बात करेंगे कि वोल्टेज का क्या इफेक्ट रहता है इस पे। तो जब वोल्टेज हम पॉजिटिव वोल्टेज दे रहे हैं, इधर पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ रखा है तो अलग स्थिति होगी, फिर अगर इधर टर्मिनल बदल दे तो ये टर्मिनल बदलने के लिए कंडीशन है, इसलिए डॉटेड लगाए गए हैं। ठीक है, आगे यहाँ वोल्ट मीटर जोड़ा जाता है। वोल्ट मीटर हमें पता है कौन से क्रम में जुड़ता है, हमेशा समांतर क्रम में जुड़ता है। तो इसको जोड़ दिया हमने किस कौन से क्रम में, समांतर क्रम में। ठीक है, अब आगे जोड़ते हैं इसके अंदर क्या, धारा नियंत्रक। धारा नियंत्रक क्यों, करंट को कंट्रोल करने के लिए धारा नियंत्रक जोड़ते हैं। ये हो गया RH rheostat धारा नियंत्रक। धारा नियंत्रक के साथ बैटरी भी जोड़ी जाती है जिसको कंट्रोल किया जाता है धारा नियंत्रक के द्वारा। ये पूरा पार्ट है ये, ठीक है।
इसमें एमीटर भी जोड़ सकते हैं हम इसका मान बताने के लिए। तो एमीटर श्रेणीक्रम में जोड़ना है तो यहाँ लगा दो, चाहे यहाँ लगा दो, कहीं लगा दे, यहाँ लगा देते हैं हम, यहाँ एमीटर भी लगा देते हैं इसमें। ये हो गया इसका परिपथ कंप्लीट। अगर पूछा जाए कि प्रायोगिक व्याख्या, प्रायोगिक चित्र बनाइए, तो ये प्रायोगिक चित्र हो गया इसका। क्लियर। अब आगे बात करते हैं इसकी। आपको अगर प्रायोगिक व्याख्या करनी है तो इसको थ्योरी में लिखना हो तो 2-4 लाइनों में अपने को शॉर्ट में इसमें बता देना है सारी बातें, बाकी डायग्राम बता देता है सब चीज़। दूसरी बात वर्किंग बतानी है तो वर्किंग में हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे कि किसका क्या प्रभाव इस पे पड़ रहा है, ठीक है, प्रकाश विद्युत धारा पर। तो सबसे पहली बात इसमें देख लें क्या है। इसके अंदर एक कांच की नली है, इसमें एक खिड़की लगी रहती है, ये निर्वातित नली है, खिड़की लगी रहती है जहां से प्रकाश आपतित होता है। इसके एक और कैथोड और एक और एनोड लगे रहते हैं। कैथोड पर प्रकाश गिरता है, इसमें उपस्थित इलेक्ट्रॉन प्रकाश ऊर्जा ग्रहण करके उत्सर्जित होते हैं और एनोड की तरफ गति करते हैं और एनोड पर पहुंचते हैं। तो इसमें धारा प्रवाहित होने लगती है। यह धारा प्रकाश विद्युत धारा कहलाती है और पहुंचने वाले इलेक्ट्रॉनों को फोटो इलेक्ट्रॉन कहते हैं। इसमें आगे समांतर क्रम में वोल्टमीटर जोड़ा जाता है, आगे धारा नियंत्रक जोड़ा जाता है। इन बातों को लिखने की जरूरत नहीं होती है। अब बात करते हैं इसके महत्वपूर्ण बिंदुओं पर कि प्रकाश विद्युत धारा पर किन किन बातों का प्रभाव पड़ेगा। ये हमें समझने के लिए चाहिए। मोस्टली क्वेश्चन में ये बातें ज्यादा यूज नहीं होती है, क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, इससे आता है तो कभी कभार ये चित्र पूछ लेते हैं। उसके अलावा जो आगे की बात हम करने वाले हैं वो बहुत महत्वपूर्ण है और वो हर बात हमें समझनी पड़ेगी ध्यान से, तो हमें ग्राफिकल चीजें साथ साथ समझ में आ जाएंगी। एक बात आप ध्यान रखें कि एनर्जी जो होती है, इलेक्ट्रॉन जो ऊर्जा ग्रहण करता है वो हमेशा फोटोन के रूप में ग्रहण करता है। फोटोन का मतलब होता है एनर्जी पैकेट, ये हम पहले भी कर चुके हैं, 11th में भी करते हैं इन बातों को, एनर्जी पैकेट। और एनर्जी पैकेट की जो एनर्जी है according to quantum theory, quantum सिद्धांत के अनुसार क्या है कि ई का जो मान है वो एच न्यू होता है। न्यू यहाँ फ्रीक्वेंसी है, तो ई का जो मान है वो किसके समानुपाती होता है, न्यू के, और ई बराबर क्या होता है, एच न्यू के। तो ऊर्जा जो है वो इन पैकेट के रूप में आगे से आगे ट्रांसफर होती है, ठीक है, एच न्यू की फॉर्म में ही। इसका मतलब क्या है, ऊर्जा का मान किस पे निर्भर करता है, इस बात को बैठा लेना आप दिमाग में। ऊर्जा का मान किस बात पे निर्भर करता है, आवृत्ति पर निर्भर करता है। प्रकाश जो आपतित हो रहा है उस प्रकाश की जो आवृत्ति है वो डिसाइड करेगी कि उसकी ऊर्जा कितनी है। तो जब आवृत्ति और ऊर्जा की बात आए, ऊर्जा की बात आए तो ध्यान रखें कि इसका कनेक्शन किसके साथ है, आवृत्ति के साथ है। ये बात अपने को अगर ध्यान रह जाएगी, इतनी सी बात वैसे रह जाएगी, इतनी सी बात अगर हमें पता रहेगी तो फिर दिक्कत नहीं आएगी इसी कंसेप्ट को आगे से आगे कोरिलेट करने में।
अब हम बात करते हैं सबसे पहली बात, पॉइंट नंबर 1, इसमें ग्राफ ज्यादा महत्वपूर्ण है। अभी ये मैं आपको पहले बता देता हूँ, क्वेश्चन जो है वो ग्राफ से ही पूछा जाएगा, जरूर क्या ग्राफ से ही पूछा जाएगा। और क्वेश्चन आएगा 100%, 100% का मतलब है आएगा ही आएगा, कुछ भी हो चाहे। प्रकाश विद्युत धारा पर आपतित प्रकाश की तीव्रता का प्रभाव। अब क्वेश्चन ये भी पूछ लिया जाए इसके अंदर, प्रकाश विद्युत धारा तथा आपतित प्रकाश की तीव्रता के मध्य ग्राफ बनाइए। ग्राफ तो बनाना ही है, ग्राफ से ही आएगा क्वेश्चन। तो देखो अब हम समझते हैं इसको साथ साथ कि आपतित प्रकाश की तीव्रता ज्यादा होगी तो उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी ज्यादा होगी, ज्यादा होगी तो पहुंचेंगे भी ज्यादा। ध्यान रखना इस बात का कि आपतित प्रकाश की तीव्रता से इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन की दर बढ़ती है, इलेक्ट्रॉनों के उत्सर्जन की दर बढ़ती है, ऊर्जा का कोई लेना देना नहीं है यहाँ। समझ में आ गई ना बात, समझ में आ गई बात। तीव्रता तेज में और ऊर्जा में डिफरेंस होता है, ठीक है, बहुत बेसिक बात है ये। कोई प्रकाश कितना तेज है और उस प्रकाश की ऊर्जा कितनी है, दोनों अलग अलग बातें हैं, दोनों अलग अलग, दोनों का एक दूसरे से कोई लिंक नहीं है। एक 60 वाट का बल्ब है और एक 100 वाट का बल्ब है, ठीक है। हमें पता है कि तीव्रता किसकी ज्यादा होगी, किसकी ज्यादा होगी, किसकी ज्यादा होगी, 100 वाट वाले की, पता है ना, सिंपल सी बात है। तेज ज्यादा लाइट किसकी आएगी। लेकिन अगर यूं कह दें कि ऊर्जा किसकी ज्यादा होगी तो 100 वाट वाले की ऊर्जा ज्यादा होगी क्या? ऊर्जा ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि ऊर्जा निर्भर किस पे करती है, आवृत्ति पे, और आवृत्ति निर्भर किस पे करती है, कलर पे, ठीक है। अगर एक 60 वाट का बल्ब है पीले रंग का और एक 60 वाट का बल्ब है लाल रंग का, तो तीव्रता दोनों की बराबर होगी, लेकिन ऊर्जा दोनों की अलग अलग होगी। आगे ना बात समझ में, ऊर्जा दोनों की अलग अलग होगी। ऊर्जा का तीव्रता से संबंध नहीं है, हम एक्चुअली इनको मिक्स कर देते हैं और तभी हम क्वेश्चन के जो रिजल्ट्स है वो अलग अलग ले लेते हैं, फिर दिक्कत हो जाती है। तो हम इनको बिल्कुल स्लोली समझ लेते हैं, हर बात को ध्यान से देख लें आप इनको कि अगर प्रकाश तेज गिर रहा है, आपतित प्रकाश की तीव्रता ज्यादा है, तो जो इलेक्ट्रॉन है उसके अंदर वो जल्दी एमिट हो जाएंगे बाहर, जल्दी उत्सर्जित हो जाएंगे, जल्दी निकल जाएंगे, यानी उनकी दर बढ़ जाएगी, उनकी उत्सर्जित होने की स्पीड बढ़ जाएगी। तो यहाँ पर धारा के मान में वृद्धि होगी, धारा के मान में वृद्धि होगी। इसका मतलब क्या हुआ, तीव्रता के धारा समानुपाती होती है।
आगे बात समझ में, ठीक है। ये बातें हमें लिखनी नहीं होती है कि किसका प्रकाश ज़्यादा है किसका कम है, लेकिन हमें समझने के लिए चाहिए। क्वेश्चन आपको एक नंबर में पूछा जाएगा, ग्राफ पूछा है तो सीधी सी लाइन लगानी है, एक सीधी रेखा जो मूल बिंदु से जा रही है, बस समानुपाती हो गया। अगर आपको थ्योरेटिकल वे में पूछा गया है तो आपको बताना है कि आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर उत्सर्जित होने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या में वृद्धि होती है, इसलिए प्रकाश विद्युत धारा का मान भी बढ़ेगा, ठीक है। तो तीव्रता बढ़ने पर, शॉर्ट में लिख रहा हूं मैं इस बात को, आप लिख लेना अपने आप। तीव्रता बढ़ने पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉनों की संख्या उत्सर्जित होने वाले, उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की संख्या बढ़ती है। बढ़ती है का मतलब दर बढ़ती है, उनकी स्पीड बढ़ती है उत्सर्जित होने की। तो इसका मतलब आईपी से लिख रहा हूं मैं करंट को, आईपी, आईपी पी का मतलब फोटो, आई का मतलब करंट। कौन सा करंट? फोटो करंट, ठीक है। प्रकाश विद्युत धारा है ये, इसका जो मान है वो समानुपाती होता है किसके, आपतित प्रकाश की तीव्रता के। इसका मतलब सीधा ये भी कह सकते हैं कि आपतित प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर प्रकाश विद्युत धारा के मान में वृद्धि होती है। तो इधर हम ले लेते हैं क्या, आईपी ले लेते हैं और इधर ले लेते हैं तीव्रता। तीव्रता को इंटेंसिटी आई से लिखते हैं, इसलिए मैं इसको तीव्रता ही लिख रहा हूँ, दोनों आई मिक्स नहीं करें अपने इसको। तो यहाँ से इसका ये मान आएगा इस तरह से। तो IP is directly proportional to intensity of incident light. IP तीव्रता के समानुपाती होती है। ये तो हो गई इसकी एक बात, ठीक है। अब हम करेंगे इसकी दूसरी बात। वैसे ये काफी लंबा चलेगा तो हम इसको टुकड़ों में करेंगे, टुकड़ों में अपलोड करने में भी दिक्कत नहीं आएगी, इसलिए इसका जो नेक्स्ट बात है उसको हम नेक्स्ट नाम देके और हम रिकॉर्ड करेंगे इसको 88 में। तो आप इसको इतना देख लें, फिर अगली बात हम अगली करेंगे इसके अंदर विभव के बारे में।